दो आदमियों ने पूरे हिंदुस्तान को बर्बाद कर दिया, पूरे हिंदुस्तान पे राज कर रहे हैं। सब कुछ झूठ झूठ बोलते हैं। वो झूठ का दूसरा नाम आदरणीय श्री श्री एक सौ आठ नरेंद्र MODI जी है। वो झूठ का पुलिंदा बांधते हैं, वो कुछ भी कह सकते हैं। जिसके पास ईवीएम है ना, जिसके साथ, वो चार सौ क्या पाँच सौ पार कह ले।
ये जो चार सौ पास पा, पार का नारा लगा रहे हैं, ईवीएम के बेस पर लगा रहे हैं, तो पूरा पूरे भारत में यह हवा फैल चुकी है। अब की बार ईवीएम से चुनाव नहीं होने देगी जनता, चाहे कुछ भी हो जाए। एक एक ईवीएम को हर आदमी तोड़ने के लिए तैयार बैठा है, हम मरने के लिए तैयार हैं।
कह रहे हैं यहाँ से बीजेपी वाले तो जा सकते हैं, ये गाड़ियां बीजेपी वाले को तो जा सकती है, आम आदमी पार्टी गाड़ियां नहीं जाएंगी। चंडीगढ़ में जिस तरीके से संविधान को तोड़ा मरोड़ा और खुलेआम कैमरे के सामने, कोर्ट के कहने के बाद कैमरे के सामने जो मनमानी तरीके से संविधान तोड़ा है, हम उसके विरोध में यहाँ पे एकत्रित हुए हैं। संविधान को बर्बाद नहीं होने देंगे।
नमस्कार, मैं NOORJAHAN और आप देख रहे हैं JANHIT AWAZ. इस वक्त मौजूद हूँ आम आदमी पार्टी कार्यालय में। जिस तरीके से जो शराब घोटाले में भ्रष्टाचार के आरोप में लगातार SANJAY SINGH और उसके बाद आम आदमी पार्टी के तमाम नेता को जिस तरीके से गिरफ्तार कर लिया गया है, उसके बाद यहाँ पे आप भीड़ देख सकते हैं किस तरीके की भीड़ लगी हुई है। यहाँ पे आम आदमी पार्टी लोग जो है वो PROTEST कर रहे हैं, जो MODI के खिलाफ PROTEST जा रहे हैं। सीधा तरीके से कहा जा रहा है कि तानाशाही नहीं चलेगी, कि जब जब MODI डरता है पुलिस को या ईडी को आगे कर देता है। उसी तरीके से यहाँ पे जो मुख्यमंत्री हमारे अरविंद KEJRIWAL है वो भी यहाँ पे आ चुके हैं। अभी उनको अभी वो बीजेपी कार्यालय जाएंगे, सीधा यहीं से निकलेगा, सब पूरा प्रदर्शन यहीं से चालू होगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग मौजूद हैं, उसके बाद हम उन्हीं से बातचीत करने की कोशिश करते हैं। जिस जिस तरीके से झारखंड के जो मुख्यमंत्री को गिरफ्तारी के बाद अब ऐसा नजर आ रहा है कि अब KEJRIWAL की बारी नजर आ रही है, उसी तरीके से यहाँ पे PROTEST कर रहे हैं लोग। यहीं से इनसे बातचीत करते हैं। सर सर क्या कहेंगे, यहाँ पे अब लग रहा है कि अरविंद KEJRIWAL भी गिरफ्तार हो जाएंगे?
नहीं होंगे, नहीं होंगे।
नहीं होंगे? किस किस उस पे कह सकते हैं आप?
तो सच्चाई के साथ हैं सब लोग, हम सब सच्चाई के साथ सभी लोग बैठे हुए हैं प्रदर्शन के लिए।
लेकिन आम आदमी पार्टी के कई लोग गिरफ्तार हो चुके हैं ऑलरेडी और अभी तक उनको न्याय नहीं मिला है।
उनके खिलाफ कोई सबूत भी नहीं मिला है अभी तक, न्याय नहीं मिला तो सबूत भी नहीं मिला है।
लेकिन उनको छोड़ा भी तो नहीं गया गया है ना, गिरफ्तार तो हो, हो गए हैं ना वो लोग।
दो हज़ार चौबीस के लोकसभा इलेक्शन की वजह से सब किया जा रहा है, इलेक्शन के बाद में सब चीज़ें ठीक हो जाएंगी मैडम।
तो जो आप लोग हैं, आप लोग भी इलेक्शन बेहद ही नज़दीक है, तो इलेक्शन बेहद ही नज़दीक हो, फिर आप लोग दोबारा PROTEST कर रहे हैं।
सॉरी, क्या कह रहे हो?
इलेक्शन बेहद ही नज़दीक है और आप लोग PROTEST कर रहे हैं।
देखिए, ये PROTEST संविधान को बचाने के लिए PROTEST है। इसको चुनाव से अगर आप जोड़ के देखेंगे तो आप जनता को भ्रमित कर देंगे। ये सिर्फ जो चंडीगढ़ में चंडीगढ़ में जिस तरीके से संविधान को तोड़ा मरोड़ा और खुलेआम कैमरे के सामने, कोर्ट के कहने के बाद कैमरे के सामने जो मनमानी तरीके से संविधान तोड़ा है, हम उसके विरोध में यहाँ पे एकत्रित हुए हैं। संविधान को बर्बाद नहीं होने देंगे। ये बाबा भीमराव अम्बेडकर जी का लिखा हुआ संविधान है, इसको बर्बाद नहीं होने देंगे।
तो आपको लग रहा है अभी आप सब लोग भाजपा कार्यालय जाने वाले हैं, यहाँ पे पुलिस लगी हुई है, आपको डिटेन करके ले जाया जाएगा?
देखिए, ये तानाशाह लोग हैं, ये कुछ भी कर ले, हम हर चीज़ के लिए तैयार हैं, लेकिन हमारा मतलब मकसद एक ही है कि देश संविधान के अनुसार चलेगा, किसी हिटलर के अनुसार नहीं चलेगा।
तो आप सीधा तरीके से MODI जी को हिटलर बता रहे हैं।
मैंने पूरा भारत बता रहा है अब तो। पहले हम आम आदमी पार्टी वाले बताते थे, अब तो बीजेपी वाले भी कहने लगे कि यार कर तो गलत रहे हैं, लेकिन हम बीजेपी हम बोल नहीं सकते हैं।
किन बीजेपी वालों ने बोल दिया कि कर तो गलत रहे हैं, बोल नहीं सकते हैं?
आप आप कहीं भी जाकर आप अगले चौक पे चले जाइए, बीजेपी प्रदर्शन कर रही है, उनमें से ही कुछ ना कुछ आपको बता देंगे इस विषय में।
तो मतलब बीजेपी अपने ही खिलाफ हो गई है कि जो उनके पार्टी के लोग हैं उनके ही खिलाफ हो चुके हैं।
देखिए, हिटलर हिटलर किसी को पसंद नहीं था, मजबूरी का नाम हिटलर है। आज बीजेपी वाले भी परेशान है कि दो आदमियों ने दो आदमियों ने पूरे हिंदुस्तान को बर्बाद कर दिया, पूरे हिंदुस्तान पे राज कर रहे हैं।
तो जनता है वो ऐसे ही कहती है कि हर हर MODI घर घर MODI.
ये नहीं होना चाहिए। देखो, कुछ भक्तों भक्तों की कमी थोड़ी है, अगर भक्त हैं तो वो कह सकते हैं, लेकिन देश संविधान के अनुसार चलेगा, बस हमारा एक ही मैंडेट है।
लेकिन सैंतालीस तक तो वो कह रहे हैं विकसित राष्ट्र बना के ही रहेंगे।
क्या कह रहे हो?
सैंतालीस तक तो वो कह रहे हैं कि विकसित राष्ट्र बना के ही रहेंगे।
देखो, झूठ के पुलिंदे आप कितने ही बांध लो, उनका अधिकार है, बोलने का अधिकार है, सारी झूठ है, सब कुछ झूठ झूठ बोलते हैं वो। झूठ का दूसरा नाम आदरणीय श्री श्री एक सौ आठ नरेंद्र MODI जी है।
लेकिन जिस तरीके से लग रहा है झारखंड के सी एम के बाद अब अरविंद KEJRIWAL की बारी नजर आ रही है।
देखिए, बारी के चक्कर में मत गिरिए, वो किसी को भी अंदर कर सकते हैं, हमें भी अंदर कर दो, किस पूरे भारत को अंदर कर दो, लेकिन देश को संविधान के अनुसार चलाओ। जब कोर्ट ने कहा है कि कैमरे के सामने वो टिक लगा रहे हैं, वो गलत कर रहे हैं, उसके बाद भी वो गुंडागर्दी कर रहे हैं, ये गुंडागर्दी नहीं चलेगी।
तो ऐसे ही कहते हैं कि वो चार सौ पार, ऐसे ही कहते हैं कि अब की बार चार सौ पार।
किसका? अच्छा सुनो, अगर उन्होंने कह दिया अब की बार सात सौ पार, तो आप सात सौ पार मान लोगे?
ईवीएम ईवीएम
वो झूठ का पुलिंदा बांधते हैं, वो कुछ भी कह सकते हैं।
ईवीएम है ना।
जनता उनके साथ होगी तभी तो वो बोल रहे हैं ना इस तरीके से पूरे दावे वादे के साथ। जगह जगह आपको पोस्टर लगे हुए दिख जाएंगे, दीवारों पे लिखा हुआ दिख जाएगा।
नहीं, वो चार सौ वो चार सौ पार क्यों हो रहे हैं? जिसके पास ईवीएम है ना, जिसके साथ, वो चार सौ क्या पाँच सौ पार कह ले, कोई मना थोड़ी कर रहा है उनको, लेकिन संविधान के अनुसार तो रहो, सिर्फ और सिर्फ संविधान चलेगा देश में।
तो आपको ऐसा लगता है कि वो संविधान के अनुसार नहीं चल रहे हैं?
हाँ बेटा, अब की बार ईवीएम से चुनाव नहीं होने देगी जनता, चाहे कुछ भी हो जाए।
हाँ,
एक एक ईवीएम को हर आदमी तोड़ने के लिए तैयार बैठा है और खुद हम तोड़ेंगे। अब की बार ईवीएम से चुनाव नहीं होने देंगे।
आपको यहीं से डिटेन करके ले जाएंगे।
अरे जहां मर्जी ले जाएं, हम तैयार हैं डिटेन के लिए, हम मरने के लिए तैयार हैं। तो अब की बार ईवीएम से चुनाव हो, नहीं होने देंगे। ये जो चार सौ पास पा, पार का नारा लगा रहे हैं, ईवीएम के बेस पर लगा रहे हैं, तो पूरा पूरे भारत में यह हवा फैल चुकी है। प्रत्यक्ष को प्रमाण की जरूरत नहीं है। चंडीगढ़ में जो हरकत इन्होंने करी है, पूरा देश उसको देख चुका है।
तो इससे ज़्यादा कुछ कहने की अब आवश्यकता नहीं बची है।
तो आप तो आपको ये नहीं लगता है कि बैलेट पेपर में भी धांधली हो सकती है? आप ईवीएम पे सवाल उठा रहे हैं तो
देखिए, ईवीएम के माध्यम से जितने भी चुनाव होते हैं उन पे पूरे वर्ल्ड में आप देख सकते हैं ना, पूरे AMERICA तो हमारे से डेवलप होगा, उसमें ईवीएम से चुनाव होता है क्या? नहीं होता ना। तो इसी तरीके से हम कह रहे हैं बैलेट पेपर के माध्यम से चुनाव कराओ, बैलेट पेपर के माध्यम से जो जीतेगा उसकी सरकार है। हम संविधान के अनुसार कह रहे हैं, आप संविधान के अनुसार रहो बस।
आप लोग सीधे तौर पर बोल रहे हैं नरेंद्र MODI को कि तानाशाही है, संविधान के खिलाफ सरकार है, ये कैसे कह सकते हैं आप?
देखिए, ये तो पूरा वर्ल्ड कह रहा है अब तो। जब भारत में भारत में आपको पता होगा कि जी ट्वेंटी का जो सम्मेलन हुआ था, प्रेस कॉन्फ्रेंस तक नहीं करने दी किसी पूरे वर्ल्ड के नेताओं को, तो वो तानाशाही की एक पहचान होती है।
यहीं पे सामने ही वहां पे पुलिस लगी हुई है, बैरिकेटिंग की गई है, आपको लग रहा है कि आप लोग जा पाएंगे भाजपा कार्यालय?
देखिए, विरोध करने का हमारा अधिकार है नहीं है, पहले ये बताइए, है नहीं है? है ना। हम अपना विरोध कर रहे हैं। अब पुलिस हमें डिटेन करे, पुलिस हमें लाठी चार्ज करे, पुलिस हमें गोली मारे, वो उनका अधिकार है। वो अपना अधिकार अनुसार जो करेंगे हम उनके जुल्म को सहेंगे।
लेकिन आप तो शांतिपूर्वक प्रदर्शन कर रहे हो ना, तो उसके बाद लाठी चार्ज और इस तरीके की बैरिकेटिंग क्यों?
पता नहीं हो तो वो बताएंगे ना, पुलिस हमारे पास नहीं है ना। अभी भी हम आ रहे थे, कह रहे हैं यहाँ से बीजेपी वाले तो जा सकते हैं, ये गाड़ियाँ बीजेपी वाली को तो जा सकती है, आम आदमी पार्टी गाड़ियाँ नहीं जाएंगी।
हाँ,
ये तो तानाशाही
यही तो तानाशाही है।
मतलब सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि पुलिस भी अब भाजपा के इशारे पे काम कर रही है।
अब देखा जा रहा है आपको, आपको पहले दिखाई नहीं दिया। ये पिछले से दस साल से आपको दिखाई नहीं दिया कि किसके इशारे पे काम कर रही है।
तो सीधे तौर पर देखा जा सकता है कि जो भाजपा सरकार है उसने पुलिस और ईडी को भी स्वतंत्र नहीं छोड़ा है। मतलब अब जो ईडी और पुलिस है वे भाजपा के इशारे पे काम कर रही है। और यहाँ पे आप देख सकते हैं किस तरीके के नारे लगाए जा रहे हैं, यहाँ पे साफ तौर पर देखा जा सकता है। और उसके बाद लगातार ये चीज़ें भी नजर आ रही है कि अगर झारखंड के सी एम तक को गिरफ्तार कर लिया गया है, उसके बाद जो है अब नजर आ रहा है कि शायद अरविंद KEJRIWAL भी गिरफ्तार हो सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे पूरी बैरिकेटिंग है। आपको हम एक बार दिखा देते हैं, यहाँ पे सीधे तौर पर देख देख सकते हैं कि यहाँ पे बैरिकेटिंग हो रखी है, पुलिस वाले भी यहीं खड़े हैं। और अभी यहाँ पे अरविंद KEJRIWAL जो है वो सीधा वो बता रहे हैं कि यहाँ पे जाएंगे, सीधा बता रहे हैं कि वो अभी जो है भाजपा कार्यालय जाएंगे। और अभी जो हमने एक शख्स से बात करी, सीधे कह रहे हैं कि हमने पुलिस वालों से जब पूछा तो वो कह रहे हैं कि यहाँ से भाजपा वाले तो जा सकते हैं, लेकिन जो है आप आम आदमी पार्टी के लोग नहीं जा सकते। तो आप देख सकते हैं किस तरीके से लोकतंत्र को खत्म करा जा रहा है, तानाशाही चल रहा है और यहाँ पे पूरी बैरिकेटिंग कर दी गई है। अब देखना ये है कि ये लोग जा पाएंगे कि नहीं जा पाएंगे, क्योंकि यहाँ पे पुलिस वाले पहले से तैनात हो चुके हैं और जो भाजपा जो प्रदर्शन कर रहे हैं वो भी चल रहा है, इनका भी प्रदर्शन चल रहा है। तो सीधे तौर पर देखा जा सकता है किस तरह की तानाशाही जो है MODI कर रहे हैं। MODI को हिटलर से कंपेयर करा जा रहा है कि जो हिटलर जैसा शासन करता था, हिटलर जैसा जो क्रूर शासक था, उसी तरीके का MODI जो है शासन कर रहा है। अब देखना ये कि क्या होता है। बाकी आगे की जानकारी के लिए बने रहे हमारे साथ। धन्यवाद।